बच्चों को पकड़ने का आज संसनिक हेज मामला सामने आया है जहां पर घर से पैदर स्कूल जा रही एक दस वर्षिय बच्ची को बच्चा चोर के दोरा पकड़ने का प्रियास किया गया नसीली पदार सुंगा कर उसे किड्नैप करने की कोशिश की गई जिसको देख चीकत रहते हैं रुमाल में दवर डाले हमें पकड़ रहते हम बागे एक आंटी बुहाई थी जाड़ों लगा रही थी इसकी घर में भी घुश गया है जहां पर अपने घर से श्कूल जा रही बच्ची को एक बच्चा चोर के दोरा पहले तो बुलाया गया उसके बाद बच्च बच्ची उसके पास पहुची तो बच्चा चोर के दोरा जेब से नसीली पदार्थ का सीसी निकाल कर रुमाल पर डाल कर उसे सुगाने का प्रियास किया गया जिसको देख बच्ची चीकते हुए पास के एक घर में घुश गई जिसके बाद आसपास के लोगी कठा होकर पुलिस के हवाले कर दिये तस्वीरों में आप देख पा रहे होंगे आप जिले के बाहर का रहने वाला है ये आज एक बच्ची जो अपने घर से स्कूल जा रही थी उसका पिछा करके उसको नसीली पदार सुगा कर अपरहड करने का प्रियास किया है बच्ची को नसीली प बताई तो मोहले वालों ने मिलकर बच्चा चोर को पकड़ लिया जिसके बाद मोहले वालों ने बच्चा चोर की जम कर पिटाई की उसके बाद पुलिस के हवाले कर दिया पुलिस पूष्टाज कर रहे हैं अब यहां वहालों के लिए आपको बताजे की पकड़े गए वेक्ट से पुलिस पूष्टाज कर रही है छात्रा के पिता ने कोतवाली में घटना की तहरीर दे दी है जिस पर पुलिस ने अवियोग पंजी कर लिया है और आगे की कारवाई सुरू कर दी है वहीं अगर पुलिस के माने तो बच्चा चोरी का प्रकल परकास में आया है अस्थानीय अएवेधिन अगर थाना कोदवाली जेत्र के लोहों ने आज थाना कोदवाली पर सुचना थी कि उनके तवारा एक रगत्त को पकड़ा गया है जो वहाँ पर एक नावालिक लड़की को देगा कुछ ऐसी हर्कते कर आधा जिस्से नावालिक लड़की को ये शक वदियुगे तो उसको चुराएगा या उसको परहां करेगा इस बात की उसे सुचना तुरंट दौड के लोगों को दी है तो वहां के लोगों ने उसको पकड़गा थाने को सौंदिया है और उस व्यत्ति का नाम शेकु है जो लावरेली से बाहर का रहने वाला है और अभी उससे पुस्त आदे हैं वाला है और उसको पुस्ति की और